एपिसोड की शुरुआत में हम देखते हैं कि आबू जियांग से एकेडमी जाकर वहां के स्टूडेंट को एकेडमी खाली करने का मैसेज देने के लिए कहती है। इस पर जियांग एकेडमी जाकर किंगफेंग के असिस्टेंट तक आबू का मैसेज पहुंचा देती है और तभी वहां रॉयल सोल्जर्स आ जाते हैं और वहां मौजूद स्टूडेंट्स को किंगफेंग के असिस्टेंट समेत अरेस्ट कर लेते हैं। इधर आबू और किंगफेंग दोनों लीरैन के पास जाते हैं तो देखते हैं कि वहां जेरो लीरैन को पीट पीट कर आई ऑफ यूनिवर्स के बारे में पूछ रहा होता है। लीरैन वहां किंगफेंग और आबू को देखकर उन्हें वहां से चले जाने के लिए कहती है। वो कहती है कि जेरो बहुत ताकतवर है, तुम दोनों अपनी जान बचाकर यहाँ से चले जाओ। पर आबू और किंगफेंग वहां से नहीं जाते। जेरो उन पर वार करता है तो आबू के गले से मून लॉकेट नीचे गिरकर टूट जाता है। जेरो उन पर दोबारा वार करता है तो किंगफेंग आबू के सामने आ जाता है। अब जेरो किंगफेंग की बॉडी में एंटर करता है तो वहां किंगफेंग की इटर्नल सोल और जेरो में खूब फाइट होती है। काफी देर की फाइट के बाद जेरो उसकी बॉडी से हार थक कर बाहर निकलता है। किंगफेंग बेहोश हो जाता है। जेरो सबको बताता है कि किंगफेंग की बॉडी के अंदर ही आई ऑफ यूनिवर्स का कोर है। वो लीरैन और आबू से किंगफेंग को उसके हवाले करने के लिए कहता है। इसके बदले वो वादा करता है कि वो किसी की जान नहीं लेगा, पर आबू उसकी इस डील को एक्सेप्ट नहीं करती। वो लीरैन से पूछती है कि अगर किंगफेंग आई ऑफ यूनिवर्स के पास ना जाए तो क्या जेरो का प्लान फेल हो जाएगा? लीरैन कहती है कि हाँ, उसका प्लान फेल हो जाएगा। इस पर आबू लीरैन से किंगफेंग को वहां से ले जाने के लिए कहती है। इस पर लीरैन किंगफेंग को वहां से लेकर चली जाती है। आबू ने जेरो को अपनी सुपर पावर से एक शील्ड बनाकर रोका होता है, पर वो उसे ज्यादा देर तक रोक नहीं पाती। जेरो उसकी शील्ड तोड़ देता है और फिर उसे लेकर जंगली के पास आता है। आबू जंगली को देखकर बुरा भला कहने लगती है। जेरो जंगली को बताता है कि किंगफेंग जिंदा है और आई ऑफ यूनिवर्स का कोर उसी की बॉडी के अंदर है, इसीलिए हमें कुछ भी करके किंगफेंग को यहाँ तक लाना होगा। किंगफेंग के जिंदा होने की खबर सुनकर जंगली हैरान रह जाता है, पर फिर भी वो आबू से कहता है कि तुम्हारे साथी नीचे तहखाने में कैद हैं, अगर तुम चाहती हो कि वो जिंदा रहें तो तुम्हें मुझसे शादी करनी होगी। इतना कहकर वो आबू को पैलेस के एक रूम के अंदर बंद कर देता है। उस रूम के डोर पर वो एक रोबोटिक वेपन लगा देता है जिसमें से रेडियो एक्टिवेटेड रेज निकलती है और जिसकी वजह से आबू लाख कोशिशों के बावजूद भी रूम से बाहर नहीं जा पाती। जंगली जनरल तैंग को भी अरेस्ट करके जनरल दुआन के सेल में डाल देता है और किंगफेंग के असिस्टेंट को किंग के सेल में डाल देता है। दोनों सेल आसपास ही होती हैं। जनरल तैंग और जनरल दुआन आपस में बहस करते हैं, जिसमें दोनों इस बात को रिवील कर देते हैं कि किंगफेंग प्रिंसेस आयु का बेटा है।
दूसरे सेल में मौजूद किंग इस बात को सुन लेते हैं और वो आवाज देकर जनरल तैंग से इस बारे में पूछते हैं। इस पर जनरल तैंग को मजबूरन इस बात को एक्सेप्ट करना पड़ता है कि उन्होंने प्रिंसेस जायो के कहने पर किंग फेंग को अपना बेटा बनाकर पाला था। किंग ये जानकर खुश होते हैं कि किंग फेंग उनका बेटा है, पर वो जनरल तैंग से इस बात को लेकर गुस्सा होते हैं कि जनरल तैंग ने उनके साथ रहकर भी 20 सालों तक उनसे ये बात छुपाई। जनरल तैंग कहते हैं कि अगर मैं इस बात को आपको बता देता तो किंग फेंग की जान को खतरा हो सकता था, इसीलिए मैं सही वक्त का इंतजार कर रहा था जब मैं आपको ये बात बताऊं। उनकी ये बात सुनकर किंग थोड़ा सेटिस्फाई होते हैं। इधर कैप्टन डुओ और जियाओ रुई दोनों टावर के अंदर एक छोटी सी केस में बंद होते हैं। जियाओ रुई कैप्टन डुओ से कहती है कि तुम तो कैट फॉर्म में ट्रांसफॉर्म होकर यहाँ से बाहर जा सकते हो। उसकी ये बात सुनकर कैप्टन डुओ कैट एलियन की जाते जाते कही गई बातों को याद करते हैं। यहाँ हमें एक फ्लैशबैक दिखाया जाता है जिसमें कैट एलियन कैप्टन डुओ को बताता है कि तुम्हें इस बॉडी के बारे में कुछ नहीं पता होगा, पर मैं जानता हूँ कि तुम बस 9 बार ही कैट से ह्यूमन फॉर्म में कन्वर्ट हो सकते हो। हर बार इस ट्रांसफॉर्मेशन में तुम्हारी एक लाइफ लाइन कम हो जाती है। तुमने 8 बार अपने लाइफ लाइन का यूज कर लिया है, पर तुम 9वीं बार खुद को कैट फॉर्म में ट्रांसफॉर्म मत करना, वरना जब तुम दोबारा ह्यूमन फॉर्म में आओगे तो तुम्हारी बॉडी डिस्ट्रॉय हो जाएगी। इस बात को याद करके कैप्टन डुओ जियाओ रुई को बहाना बनाते हुए कहते हैं कि मैं जख्मी हूँ, इसीलिए मैं कैट फॉर्म में ट्रांसफॉर्म नहीं हो सकता। एक्चुअली कैप्टन डुओ जियाओ रुई के साथ और भी टाइम स्पेंड करना चाहते थे। इधर जंगली आबू के पास जाकर फिर से शादी का प्रपोजल रखता है तो आबू कहती है कि मैं तुमसे शादी कर लूंगी, पर मेरी एक शर्त है। मैं चाहती हूँ कि मेरी वेडिंग ड्रेस किंग यून बनाए, क्या तुम उसे मेरी वेडिंग ड्रेस बनवा सकते हो? जंगली उसकी ये शर्त मान लेता है और वो किंग यून को बुलाकर उससे आबू के लिए वेडिंग ड्रेस बनाने के लिए कहता है। इस पर पहले तो किंग यून शॉक्ड हो जाती है, पर वो जंगली से प्यार करती थी, इसीलिए वो उसे मना नहीं कर पाती और वो आबू के लिए वेडिंग ड्रेस बनाने के लिए एग्री हो जाती है। इधर लीरैन किंग फेंग को लेकर एक जगह आती है। यहाँ वो वीडियो कॉल करके आबू के बारे में पूछती है। आबू बताती है कि वो बिल्कुल ठीक है, जेरो ने इसे जंगली के हवाले कर दिया है। वो लीरैन को जंगली के प्रपोजल के बारे में भी बता देती है। वो कहती है कि जंगली ने मुझसे वादा किया है कि अगर मैं उसे शादी कर लूंगी तो वो किसी को नुकसान नहीं पहुंचाएगा। ये सुनकर लीरैन आबू के लिए परेशान हो जाती है। आबू लीरैन से किंगफेंग को लेकर दूर चले जाने के लिए कहती है। वो कहती है कि अगर मेरे शादी कर लेने से सभी सेफ रहेंगे तो मैं ये शादी कर लूंगी। इधर किंगफेंग को होश आ जाता है और वो लीरैन से जाकर आबू के बारे में पूछता है। लीरैन उसे बताती है कि आबू किसी काम से अपने प्लेनेट वापस चली गई है। किंगफेंग उसकी इस बात पर बिलीव नहीं करता और वो लीरैन से आबू के बारे में बताने के लिए इंसिस्ट करता है।
उसे परेशान देखकर लीरैन की मेड खुद को रोक नहीं पाती और वो किंगफेंग को आबू और जेंगली की होने वाली शादी के बारे में बता देती है। ये सुनकर किंगफेंग को बहुत गुस्सा आता है और वो आबू को पहले से वापस लाने के लिए जाने लगता है, पर वो अपनी सोल की पावर को कंट्रोल नहीं कर पा रहा होता। लीरैन उसे पैलेस जाने से मना करती है और अपने मैजिकल स्टिक की पावर से उसे रोकती है, पर किंगफेंग थोड़ी ही देर में अपने पावर को कंट्रोल करना सीख जाता है तो उस पर लीरैन की स्टिक का पावर भी असर नहीं करता। लीरैन उसे पैलेस और आई ऑफ यूनिवर्स से दूर रहने के लिए कहती है। किंगफेंग कहता है कि मैं आई ऑफ यूनिवर्स के पास नहीं जाऊंगा, मैं बस आबू को सेव करके पैलेस से वापस लाऊंगा। इधर भूख और प्यास से जियाओ रुई की हालत खराब होने लगती है तो कैप्टन डुओ मजबूरन कैट फॉर्म में कन्वर्ट होकर केज का डोर ओपन करके बाहर चले जाते हैं। जियाओ रुई को जब होश आता है तो वो कैप्टन डुओ को आसपास ना पाकर समझती है कि वो कैट फॉर्म में कन्वर्ट होकर वहां से चले गए हैं। इस पर वो भी बाहर आती है तो बाहर कैप्टन डुओ ने दोबारा ह्यूमन फॉर्म में कन्वर्ट होकर पहरे पर मौजूद सोल्जर्स को मार दिया होता है। फिर वो जियाओ रुई को अपने साथ वहां से निकाल कर फॉरेस्ट में पहुंचाते हैं। यहाँ वो जियाओ रुई को उसकी रिंग वापस लौटाकर कहते हैं कि मुझे प्रिंसेस के काम से कहीं बाहर जाना है, मैं तुमसे फिर बाद में मिलूंगा। वो जियाओ रुई को अकेले वापस घर जाने के लिए कहते हैं। जियाओ रुई उनकी बातों पर बिलीव करके वहां से चली जाती है, पर उसे कैप्टन डुओ का ये बिहेवियर काफी अजीब लग रहा होता है। जियाओ रुई के वहां से जाने के बाद कैप्टन डुओ की बॉडी डिसअपियर हो जाती है, बस छोटी-छोटी क्रिस्टल फॉर्म में उनकी सोल ही बचती है। वो उसी फॉर्म में आबू के पास जाते हैं तो आबू उन क्रिस्टल्स को देखकर समझ जाती है कि वो कैप्टन डुओ की सोल है। वो कैप्टन डुओ को इस हाल में देखकर सैड हो जाती है। इधर जियाओ रुई एकेडमी जाती है तो वहाँ उसे जियाओ सैंग मिलता है। वो जियाओ सैंग को लेकर किंग जनरल तैंग और जनरल दुआन को छुड़ाने जाती है। जियाओ सैंग अपने साथ वहाँ कुछ बचे खुचे स्टूडेंट्स और जीली को लेकर भी जाता है। वो लोग मिलकर सभी को छुड़ा लेते हैं। इधर किंग यून वेडिंग ड्रेस बनाकर आबू को पहना देती है। आबू उसे जंगली की असलियत बताती है, जिसे सुनकर वो आबू और अपने भाई किंग फेंग के लिए परेशान हो जाती है, पर वो अभी जंगली से प्यार करती थी। इधर जेरो स्पेस में मौजूद सारी मिसाइल वेपन्स को गवर्नर के प्लेनेट को डिस्ट्रॉय करने के लिए ऑन कर देता है। अब बस उसे पावर देने के लिए उसे किंग फेंग को आई ऑफ यूनिवर्स के सामने लाकर आई ऑफ यूनिवर्स को एक्टिव करना था। जब ये बात गवर्नर को पता चलती है तो वो परेशान हो जाते हैं और वो प्लेनेट अर्थ को खत्म करने के लिए अपने मिसाइल वेपन्स को गिराने ही वाले होते हैं। तभी कैप्टन डुओ की सोल उनके स्पेसशिप की स्क्रीन पर आकर गवर्नर से बस थोड़ा टाइम और मांगती है। गवर्नर भी अर्थ प्लेनेट को खत्म नहीं करना चाहते थे, क्योंकि अर्थ प्लेनेट के खत्म हो जाने पर उन्हें दोबारा पोर्क बेली स्टू खाने के लिए नहीं मिलता।
इधर किंगयून आबू को लेकर जंगली के पास पहुंचती है तो आबू यहाँ पहुंचकर जंगली पर हमला करने लगती है। इस पर किंगयून उसे जंगली को मारने से रोकती है क्योंकि अभी वो जंगली से प्यार करती थी। जेरो जंगली की बॉडी को फिर से पॉजिस कर लेता है और आबू पर वार करता है। आबू दूर जा गिरती है। तभी वहाँ किंगफेंग पहुंचता है और अपनी सुपर पावर से जंगली पर वार करता है, जिससे जंगली भी दूर जा गिरता है। किंगफेंग आबू के पास आता है। आबू से कहती है कि तुम यहाँ क्यों आ गए? किंगफेंग कहता है कि मैं तुम्हें अकेला कैसे छोड़ सकता था। फिर वो जंगली को मारने के लिए आगे बढ़ता है तो किंगयून उसके पैरों पर गिरकर उसे जंगली की जान बख्श देने के लिए कहती है। इस पर किंगफेंग अपनी बहन को रोता देख जंगली को नहीं मारता और वहां से जाने लगता है। तभी जंगली किंगफेंग पर पीछे से वार करता है तो किंगयून बीच में आ जाती है, जिससे स्वाड उसे लग जाती है। किंगफेंग अपनी सुपर पावर से दोबारा उसे दूर फेंकता है तो जंगली की बॉडी से जेरो निकलकर आबू को लेकर टावर ऑफ हेवन चला जाता है। जेरो के चले जाने के बाद जंगली होश में आता है और उसे अपने किए का पछतावा होता है। वो किंगयून की डेड बॉडी को देखकर गिल्टी फील कर रहा होता है। वो किंगफेंग से आबू को जाकर सेव करने के लिए कहता है। इस पर किंगफेंग टावर ऑफ हेवन जाता है। यहाँ आबू को जेरो ने बांध रखा होता है। किंगफेंग जेरो से फाइट करता है। वो जेरो को हरा देता है। फिर वो आबू को छुड़ाकर वहां से लेकर जाने लगता है। तभी जेरो आई ऑफ यूनिवर्स की रेस को किंगफेंग की ओर मोड़ देता है, जिसे आई ऑफ यूनिवर्स को अपना कोर मिल जाता है और वो ढेर सारी एनर्जी रिड्यूस करने लगता है, जिसे देखकर गवर्नर अर्थ प्लेनेट को डिस्ट्रॉय करने का डिसाइड करते हैं। उन्हें इस बात का दुख होता है कि अब वो दोबारा पोर्क बेली स्टू नहीं खा पाएंगे। इधर आबू किंगफेंग को उस मैग्नेटिक पावर से छुड़ाने की कोशिश करती है और वो उसे नहीं छुड़ा पाती। इस पर किंगफेंग आबू से कहता है कि वो उसे मार दे, बस यही एक तरीका है पूरे प्लेनेट को सेव करने का। इस पर पहले तो आबू एग्री नहीं होती, पर जैसे जैसे टाइम बीतता जाता है और किंगफेंग उसे इस बात के लिए इंसिस्ट करता है तो आबू पूरे प्लेनेट को बचाने के लिए किंगफेंग को स्वाड से स्टैब कर देती है, जिससे किंगफेंग की मौत हो जाती है। किंगफेंग के मरने से एनर्जी रिड्यूस होना बंद हो जाती है, जिस पर गवर्नर खुश हो जाते हैं क्योंकि अब उन्हें हमेशा खाने के लिए पोर्क बेली स्टू मिलता रहेगा। जेरो की सारी मिसाइल वेपन्स भी डीएक्टिवेट होकर स्पेस में इधर उधर चली जाती हैं। इधर जियाओ लीरेन और बाकी सभी लोग टावर ऑफ हेवन की ओर आते हैं तो देखते हैं कि वहां से टावर ऑफ हेवन गायब होता है। ये देखकर सभी शॉक्ड हो जाते हैं। सभी को किंगफेंग और आबू की फिक्र होती है पर उनका भी कोई पता नहीं होता। इसके बाद किंग दोबारा किंग बन जाते हैं। जंगली को जेल में डाल दिया जाता है और जियाओ रुई को प्रमोट करके किंगफेंग की पोजीशन दे दी जाती है। जियाओ सैंग को एकेडमी का हेड बना दिया जाता है।
जियाओ रूई कैप्टन डुओ का इंतजार करती है। उसे यकीन होता है कि कैप्टन डुओ एक ना एक दिन जरूर उसे मिलने आएंगे। इसके बाद हमें कुछ महीनों के बाद का सीन दिखाया जाता है। यहाँ जनरल तैंग किंगफेंग और आबू को सोचकर परेशान होते हैं। तो किंगफेंग का असिस्टेंट कहता है कि मुझे यकीन है कि मास्टर और प्रिंसेस दोनों जिंदा हैं, हमें उनके वापस आने की उम्मीद रखनी चाहिए। इसके बाद जिली आकर उन्हें खबर देती है कि कॉनक्यूबिन मदर की तबीयत ठीक नहीं है। जनरल तैंग अपनी कॉनक्यूबिन के पास जाते हैं तो वो उन्हें बताती हैं कि वो प्रेग्नेंट हैं। ये सुनकर जनरल तैंग खुश हो जाते हैं क्योंकि उनके सारे बच्चों की मौत हो चुकी थी, इसलिए ये खबर उनके लिए काफी खुशी की थी। इसके बाद हम देखते हैं कि ब्रह्मांड में एक स्पेसशिप होती है जिसके अंदर आबू किंगफेंग और कैट फॉर्म में कैप्टन डुओ के साथ मौजूद होती है। किंगफेंग एक स्लीपिंग बॉक्स में होता है। आबू उसके लिए पोर्क बिली स्टू बनाकर लाई होती है। वो कहती है कि मुझे यकीन है कि अब तुम्हें जल्दी ही होश आ जाएगा। जब तुम उठोगे तो मैं तुम्हें ढेर सारा पोर्क बिली स्टू बनाकर खिलाऊंगी। हम जल्दी ही घर पहुंचने वाले हैं। इतना कहकर वो बाहर देखती है तो उसे सामने ही अर्थ प्लेनेट नजर आता है। तभी उसे पीछे से किंगफेंग की आवाज सुनाई देती है। वो उसे आबू कहकर पुकारता है, जिसे सुनकर आबू खुश हो जाती है। यहीं इस ड्रामे का सीजन वन एंड होता है। तो दोस्तों, आपको ये ड्रामा कैसा लगा मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। और अगर आप चाहते हैं कि मैं इस ड्रामे का सीजन टू भी एक्सप्लेन करूं तो कमेंट बॉक्स में सीजन टू भी लिख दीजिएगा। और प्लीज़ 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 वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कर दिया करिए, क्योंकि इससे मुझे आगे की videos बनाने के लिए मोटिवेशन मिलती है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए take care and good bye.